Hello friends, welcome back to new video. एक न्यू व्लॉग में आप लोगों का स्वागत है। तो कैसे हैं आप लोग? I hope सब मस्त होंगे, झकास होंगे और हमेशा रहना भी यार। तो आज का स्पेशल व्लॉग बन रहा है, आज का स्पेशल डिश बन रहा है एक्चुअली ना मम्मी। क्या बन रहा है मम्मी? तो मेरी मम्मी बताएंगे, पहले हंस देंगे, थोड़ा हंस लो और हंस लो, थोड़ा <laughs> थोड़ा और हंस लो।
आज जलेगा दाल बड़े
आज बनने जा रहे हैं गाइस दाल वड़े, वो भी चने के दाल वड़े।
चने के।
चने के ही बनते ज़्यादातर, लेकिन हमारी रेसिपी क्या है वो आपको मैं वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो में एंड तक का बने रहना, बिना स्किप करे देखना क्या क्या रेसिपी पड़ने वाली है चने के दाल वड़े में। तो सबसे पहले अपना ये दाल जो है ऑलरेडी दो तीन घंटे पहले फुला के रखा है मम्मी ने, तीन चार घंटे पहले ही, मतलब लगभग आपको तीन चार घंटे पहले फुला के रखना है अच्छे से। देखो फूल के ऐसा हो जाना चाहिए गाइस। तो इसको अपन अच्छे से पहले पीस लेंगे और थोड़ा सा हमने साइड में रखा है ताकि दाल वड़े खाते टाइम पे जो दाल का टेस्ट आता है ना वो अलग ही आएगा, ठीक है। तो चलो इसको फटाफट पहले पीसेंगे, बिना टाइम वेस्ट करे। अपना मिक्सचर रेडी है। तो ये अपनी चली गई दाल, इसको अभी अपन पीसेंगे। क्वांटिटी है काफ़ी सारी ना। ये अपना मिक्सचर स्टार्ट हो गया, भया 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 चालू। हमारा दाल तैयार हो गया पीस के, और ये कांदे का मटेरियल बना दिया अपन ने, मतलब इसको भी थोड़ा ग्राइंड कर दिया, पीस दिया। उसके बाद अभी पीसना बाकी अपना अदरक और क्या डालेंगे मम्मी, लहसुन और ये गई अपनी हरी मिर्ची। तो हरी मिर्ची इतने में तीखा लगेगा मम्मी। तो चलो गाइस इसको पीसते अपन। इसके अंदर है अदरक, लहसुन और मिर्ची और ये कड़ी पत्ता अलग से। तो गाइस ये अपनी चने की दाल में जाएगा पिसा <clears throat> पिसा हुआ अपना मिर्ची, लहसुन और अदरक। और इसमें पानी नहीं डालना, सूखा सूखा आपको पीसना है, ठीक है। और इसको अच्छे से पूरा मटेरियल मिक्स करेंगे अपन। और ये जाएगा अपना पिसा हुआ कांदा जो अपन ने पीस के रखा है, इसको बोलते हैं पूरा मिक्सचर खाली करना। देखो ये देखो ढक्कन भी खाली गाइस। <laughs> हाँ मटेरियल है, देखो ढक्कन बहुत सारा मटेरियल। तो ये क्यों छोड़ेगा अपन ना, ये भी लपटेंगे, ये गया। तो इसके बाद जाएगा अपना ऑनियन। तो गाइस कांदे को अच्छे से पीस के देखो, जो पानी रहेगा ना निचोड़ के अपने को डालने का, इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालना चाहिए।
कोई कोई खड़ा कांदा भी डालता है,
खड़ा कांदा मतलब अक्खा पूरा,
नहीं ऐसे काट के पीसता नहीं,
अच्छा पीस के नहीं डालते, पीसेगा तो ज़्यादा मस्त टेस्ट लगेगा, मज़ा आएगा खाने के लिए।
बारीक कटा हुआ।
जीरा अब डालेंगे मम्मी हींग। तो ये हींग देखो मम्मी कैसे नाप से ले रहे देखो, ठीक है। ये उसके बाद जाएगी अपनी धनिया, हरी धनिया। उसके बाद जाएगा अपना कड़ी पत्ता। तो ये बन रहा है दाल बड़े, चने दाल बड़े, चने की दाल के। ये नमक गया अपना स्वाद अनुसार। अब इसको मम्मी पीसेगी एकदम मस्त। तो इसको अच्छे से अपन को लपेटे में लेने का है, मतलब तो गाइस अपन ने जो दाल निकाल के रखे थे, अब टाइम आ गया उसको डालने का। अब इसको ऊपर से डाल के और अच्छे से इसको मिक्स करेगा अपन। ये दाल अपन ने एक्स्ट्रा क्यों निकाल के रखा था, क्योंकि दाल वड़े में जो बड़े अक्खे अक्खे दाल दिखेंगे ना, ये उसका मज़ा है। तो गाइस ये अपना थोड़ा सा चावल का आटा हम डालेंगे ताकि थोड़ा क्रंची टाइप में बने। और ये फाइनल पूरा मटेरियल इसमें चला गया है, अच्छे से अभी इसको मिक्स करेंगे। तो गाइस ये देख सकते हो यार, मटेरियल पूरा मिक्स हो गया और कितना रावस दिख रहा है।
फटेगा ही नहीं वो जो फट रहा था उनको
अब मम्मी यहाँ पे बना रहे हैं वड़े का शेप और ये अपना तेल चला गया है गर्म होने के लिए।
पूरा हाथ में कसके खाने को।
ये देख सकते हो गाइस, दाल वड़े बनने वाले हैं। अब देखते हैं कैसा बनता है दाल वड़े। क्या बोलते हो मम्मी, अच्छा बनेगा?
हाँ अच्छा ही बनेगा, मेरे को कौन फेल करेगा।
हाँ ये ना बात, अपनी मम्मी बना रही तो रावस बनेगा ही। तो ये देख सकते हो गाइस, तेल में चला गया पहला दाल वड़ा। अभी तेल ज़्यादा गर्म नहीं हुआ है इसलिए ऊपर आया नहीं अभी। तो गाइस ये देख सकते हो तेल हो रहा है गर्म और वड़े भी मस्त उबल रहे हैं, क्योंकि गैस जो है फास्ट में रखा अपन ने। और ये अपना दूसरा वड़ा जाने वाला है। ये क्या अपना दूसरा वड़ा। दाल वड़े की तो बात ही अलग है यार, कुरकुरे बनेंगे तो और मजा आता खाने के लिए। तो अभी ये दाल वड़े गाइस पकने में टाइम लेते ना मम्मी?
हाँ जब आराम से पकेगा तभी तो अच्छा अंदर तक पकेगा नहीं।
हाँ गाइस दाल वड़ा जो है पकने में टाइम लेते हैं और पूरा अच्छे से, हाँ पूरा अच्छे से पकेगा तभी मज़ा आएगा खाने के लिए भी। अंदर तक पूरा अच्छे से पकना चाहिए, तो उसको टाइम लगता ही है ये डिश को पकने के लिए। तब तक अब मम्मी यहाँ पे गोला बनाते जा रहे हैं। देख सकते हो कितना प्यारा दिख रहा है यार। यहाँ पे देखो क्वांटिटी कितनी बनने वाली है, मजबूत बनेगा यार। और इसके साथ अपनी बन रही है ग्रीन चटनी।
देख सकते हो इधर क्या बन रहा है अभी।
Adi this back guys, check this out. Adi पापा, आदि बेटा आइए, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग बेटू। तो गाइस ये देखो यार क्या प्यारा दिख रहा है, एक नंबर, अच्छे से लाल लाल पक गया। और जो हमने दाल एक्स्ट्रा बाद में डाला था, देख सकते हो गाइस उसका भी <clears throat> पूरा बोलते ना लुक दाल वड़े में दिख रहा है। और ये पहला दाल वड़ा अपना निकल गया, तो देख सकते हो यार एकदम लाल लाल तुम्हारा भाई निकाल रहा है क्या एकदम। हम्म हम्म चटनी और गाइस ग्रीन चटनी रेडी अपनी, मजा आएगा। हम्म आवाज मजा आ गई।
तो गाइस इधर निकल चुके हैं काफी सारे दाल वड़े और इतना सा बाकी है, बाकी मैं खाया, एक नंबर मजा आया।
दाल वड़े,
तो इसी के साथ वीडियो को पैक करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। राम राम जी। <laughs>
जय सिया राम, जय सिया राम,
जय श्री राम, जय महाकाल,
हर हर महादेव,
जय श्री कृष्णा, राधे राधे, सीताराम,
राधे राधे।
राम राम।
राम राम, गणपति बप्पा।
मस्त बना, बाद में खाइए।